हेलो फ्रेंट्स नमस्कार आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल नैनी स्कूल पर हर दिख स्वागत है देखिए आज हम बात करेंगे एक्शली ड्यूगोंग या जिसको समुदरी गाए कहा जाता है आप कहेंगे वह समुदरी गाए क्यों देखिए इसके पिशेक लोजिक है गाए एक्शली माना जाता है कि सबसे सीधा प्राणी होता है और ये बोलते हैं कि गाए जो है पूरी तरह से वेजिटेरियन होती है तो जो ड्यूगोंग है एक्शली ऐसा एक मात्र ममेल है जो पानी में रहता है लेकिन फुली साकाहरी है यानि घास फूस काता है तो यही एक वजह है इसको इस्पिसल बनाती है और एक्शली आईउसीन की रेड लिस्ट में यानि बहुत जादा यह संक्या में बचे नहीं है तो उनके लिए इंडिया में जो तमिल नाडू है पाक बे जो भारत और सिलंका के बीच में पाक स्टेट है वहाँ पर यह पाक बे है तो वहाँ पर तमिल नाडू में ड्यूगोंग इंडिया का पहला ड्यूगोंग कंजर रिजर्वेशन रिजर्व टू बिल्ट इन तमिलनाड़ो में इनका पहला रिजर्वेशन रिजर्व बनाया जाएगा तो देखी अगर मैं फिगर दिखाऊं तो यह फिगर हैं समुदरी गाए और समुद्र में जो गहां से होती है यह उनिक पे पूरा डिपेंड करती है दा स्टेट गवर्मेंट इन असेंबली ओन फ्राइड देकलेड फाइव हंट्रेड स्कॉर किलोमेटर एरिया अवर्मेटर अवर्मेटर पेकल अवर्मेटर रफ्रा बाल प्रणिया इनकि पाकबेड लिच गोशन को सिर्वा, पाकबेड बेस्ट आपक्तनम अवर्मापक्तनम। अमपतनम। as the population of dugong as known as sea cows in Indian waters has been dropping to dangerous levels. According to the Wildlife Institute of India, estimates only 200 to 250 dugongs are left in the wilds, of which 150 are found in the Park Bay and Gulf of Mannar in Tamil Nadu. The last surviving natural habitats for dugong in the world is one of the four surviving species in the order Serenia and it is the only existing species of herbivorous mammal that lives exclusively in the sea including in India. Yarni, this is the only thing that this herbivorous is and this species of herbivorous is the only species of herbivorous. They are listed as vulnerable on the IUCN Red List and are protected in India under Schedule 1 of the Wildlife Protection Act, WPA 1972. According to the Environment Secretary, Supriya Sahoo, 500 square kilometer is only an indicative number. We will conduct a detailed study and a stakeholder meeting after which the actual size of the conservation reserve will be notified. जो 500 square kilometer हम बोल रहे हैं, अब ये जिस्ट अप्रोक्स में बोल रहे हैं जब पूरे इस पर इस पर डिटेल्टे जो थियोरी होगी, स्टड़ी होगी, उसके बाद हम एक्शली बता पाएंगे. देखिए, ये एक्शली भारत का मैप है और ये स्रिलंका का मैप है, तो ये इसके बीच में जो पाक स्टेट है, यहीं पर क्या है, एक्शली पाक बे है, जिसकी हम बात कर रहे हैं, यही गल्फ ऑफ मननार है, तो इसी इलाके में एक्शली डेड़ सो से दो सो जो भी बची ह इसी इलाके में पाई जाती है, जिनके स्टनक्षन की बात की जा रही है, यहां पर, एक्स्पेंग निंग, एक्स्पेंग दा इंपोर्टेंस ओफ कंसर्विंग डिगॉंग, साहु सेड, देपले क्रूशल रोल इन मैंटेनिंग हेल्थी फिस स्टॉक, डिगॉंग इस दा इसी हर्बीवोरस, मरीन मैमल, ओन आर्थ, डेट फीड्स एक्स्क्लूजिवली ओन सीग्रास, इट कंजूम्स 40 केजी ओफ सीग्रास डेली, एंड हेल्प इन ग्रोथ फ्रेस वेजिटेशन, देखें लगब, चालिस किलो, एक बार में या एक दिन में यह गास, जो सी घास है उसको खाती है, और जो फ्रेस वेजिटेशन है, उसको ग्रो करने में हेल्प करती है, इन दा अपसेंस ओफ ड्यूगोंग्स, सीग्रास विल ग्रो डेंसली, एंड फिस विल नोट कम टू ले एक्स, देखें अगर ड्यूगोंग्स नहीं होंगी, या ड्यूगोंग्स मर जा ग्रोंगोंगन ओक्षेंद है, मिल उसके समया संथा जोले सान, पराख ऩ्यूगोंगत कृंप कवर काम प्र इस या डूगोंगोंगोंग में दृखेंशन श्वक sm montan श्रणा क मुदीभ तो मूंग स आपक बेर पानी हंगोंगोंगोंगोंगया पानी और आपइच पाय वास साइटिड इन दा प्रपोस्ट रिजर्व ओन दिसमबर 29, 2018 दा फर्स्ट साइटिंग ओफ डिगोंग इन दा वाइल्ड इन तमिलनाडू शिक्स डिगोंग वर रेस्क्यूड एंड रिलीजड बैक इन्टू दा सी छे मचलियों को वहाँ से बचाया गया रेस्क्यू किया गया और उनको वापस समुदर में छोड़ा गया वाइल 11 डिगोंग डाइड इन दा रीजन दिरिंग दा प्रोजेक्ट और इस प्रोजेक्ट के तहत 11 मचलियां जो हैं मर गई थी जो फिशरी होते हैं जो मचली पकडने आते हैं उनकी एक्टिविटी से माना जा रहा है कि ये मरी होंगी इस बिलीव दाइड एरिया इस बिंग यूज़ एस ब्रीडिंग ग्राउंट बाइड डिगोंग जो हम 500 इसकार किलोमेटर के भी बात कर रहे थे उसके हिसाब चेकर लगाओं तो 82 परसंट जो एरिया है एक्चुली जो सनक्सिर छेतर है उसमें सीग्रास है विद 48 परसंट हैविंग इंटेंसिव सीग्रास कवर और 48 परसंट में बहुत ज़्यादा गणी सीग्रास कवर है Studies have revealed that the proposed conservation reserve supports several globally important species such as highly threatened whale shark देखिए only actually जो हम डिगों की बात कर रहे हैं सी काओ की बात कर रहे हैं उसके अलावा highly threatened जो whale shark है, sea horse, green and hawkball sea turtles, dolphins and sacred chunks इतनी जो परजातिये हैं इनके बारे में भी यहाँ पर बात कर रहे हैं प्रपोस conservation reserve supports यह सब भी उसके अंडर आते हैं despite its ecological and economic significance, this critical dugong habitat is under threat largely due to unsustainable fishing practices क्योंकि वहाँ पर unsustainable fishing practices होती है there will be a speed limit for boat movements to minimize boat strikes देखें कभी-कभी क्या होता है, जो काफी तेजी से नाओय चलती हैं, boat चलती हैं तो उनसे टक्रा कर भी इनकी म्रत्व या इनको काफी नुकसान होता है in 2016, forest department with the assistant of Suganti Davidson of the Marine Research Institute prepared a species conservation action plan to asset the dugong habitat यानी seagrass beds in park bay between Pamban in Ram Nathpuram to Athira Mapatinam the study revealed that there is a seagrass cover of 209.9 km यानी जो यहाँ पर 210 km के आसपास का seagrass cover है a similar study in 2011 found a seagrass cover of 254 square km Edward Paterson, director of SD MRI, said trolling remains the biggest challenge, loss of 45 square km of seagrass cover in 5 years is worrisome यानी 5 सालों में 45 square km का जो seagrass का loss हुआ है वो एक चिंता की विशे पैदा करता है तो यह था हमारा आज का topic जिसमें हमने बताया actually dugong क्या होता है समुदरी गाए, sea cow actually वो एक मात्र ममल बचा है प्रत्वी पर जो हर्भी वोरस है केवल गहां स्फोस पर जिन्दा रहता है तो कैसी लगी आपके वो वीडियो जरूर बताएगा फिर मिलेंगे आपसे जय हिंद, जय बाद